नमस्कार, जय जोहार संगवारी हो, मैं प्रतीक सिंह आप सबका स्वागत करता हूं आज ARJUNA के तरफ से labour inspector के ऑब्जेक्टिव क्लासेस के सेशंस में। दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, इससे पहले एक और ऑब्जेक्टिव सेशन आपने मुझसे पढ़ा हुआ है जिसमें मैंने आपको बताया था कि हम उस ऑब्जेक्टिव को सॉल्व कैसे कर रहे थे। क्वेश्चन को पहले हम समझ रहे थे, फिर ऑप्शन के भी दोस्तों हर एक ऑप्शन का भी हम पोस्टमार्टम कर रहे थे, तब दोस्तों हम सही आंसर तक पहुंच रहे थे, ताकि उस ऑप्शन से भी ये क्वेश्चन से कहीं से भी आपको घुमा के क्वेश्चन पूछे तो एग्जाम में आपका रूपरेखा बदलने के बाद भी आपको समझ विकसित हो सके कि आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सके। क्योंकि किसी क्वेश्चन पढ़ लेना और आंसर को याद करके जाना सफलता का कुंजी नहीं है। आपको पहले तो इतनी समझ होनी चाहिए कि भैया आप क्वेश्चन को सही मायने में समझ सके कि क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। चलो दोस्तों उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आज के हम क्लास को चलाएंगे। और अब ये बता दें कि आज का क्लास थोड़ा फास्ट ट्रैक तरीके से चलेगा, क्योंकि मैंने समझाने वाले तरीके पर काम करके देख लिया, बच्चों का व्यू कम हो गया, बच्चों का लाइक कम हो गया, इसलिए आज मैं दोस्तों जो बच्चों को पसंद है सर क्वेश्चन आंसर करा दो, क्वेश्चन आंसर करा दो, आज हम प्योर प्योर उसी टाइप के काम करेंगे। क्यों? क्योंकि लोगों को कहना है सर कि सर हमको केवल अपनी तैयारी जांचनी कि हम कितने पानी में हैं। तो अगर आपको तैयारी जांचनी है तो आइए उसी पैटर्न में काम करते हैं। चलिए क्लास की शुरुआत करते हैं दोस्तों। मगर इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि जैसे मैं हर दिन क्लास में ऐड इसलिए कराता हूँ स्लाइड दोस्तों, ताकि आपके अंदर एक मोटिवेशन का सोर्स बन सके कि आप भी जो देख रहे हैं स्क्रीन के उस पार, आप उस पर विद्यार्थी हैं और यहाँ दोस्तों आप अधिकारी हैं। उस पर आप विद्यार्थी, इस पर दोस्तों ऑफिसर, अधिकारी। तो आपको वहां से यहाँ का सफर तय करना है और इतनी आसान सफर नहीं है दोस्तों ये। देखिए खुद पूजा यादव मैडम जी हाल ही में फॉरेस्ट रेंजर बनी है। हमारे ARJUNA CLASSES की तरफ से टोटल 18 लोगों का एसीएफ रेंजर दोनों में सिलेक्शन हुआ है दोस्तों। आपके एक संस्थान से एक ही एग्जाम में 18 लोगों का सिलेक्शन हुआ है। तो जाहिर सी बात है इन्होंने भी अपने अथक परिश्रम से इस चीज को सफल करके दिखाया और साथ साथ ARJUNA ने भी इनके साथ बराबर मिलकर के काम किया है। तो मैडम को फिर से धन्यवाद। ये हमारे डायरेक्टर सर हैं जो पथ प्रदर्शन करते हैं हर एक बच्चे का पर्सनल स्तर पर, इसलिए खुद मैडम को अपने आप सर से मिलने आई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। फिर बता दूं मैं कि हम पढ़ने वाले हैं vetan bhugtan adhiniyam 1936 के इंपॉर्टेंट MCQs। चलिए भैया सबको बता दूं कि पूरे ऑल छत्तीसगढ़ में जो सबसे टॉप में थे, फर्स्ट रैंक आया था जिनका, घनश्याम पाणिग्रही सर जी ने खुद इस labour inspector जुड़े पुस्तक को डिजाइन किया है, जिसमें उन्होंने एकदम की पॉइंट्स में पूरे पूरे अधिनियमों को, श्रम के जुड़े संवैधानिक प्रशासन को, दोस्तों आपके श्रम के इतिहास को, हर एक चीज को दोस्तों एकदम पतली सी बुक में खत्म कर दिया है। जिसमें vetan bhugtan adhiniyam, जिसका मुझे केवल ऑब्जेक्टिव का दो क्लास लेना पड़ा है, उस पूरे ऑब्जेक्टिव को दोस्तों केवल दो पेज में, उस पूरे अधिनियम को केवल दो पेज में उन्होंने समेट दिया है। तो एक अनुभव सही होता है, क्योंकि देखिए वो खुद उस पद पे, पद, पद पर विराजमान है, तभी तो आपको सिखा पा रहे हैं। इसलिए चलिए दोस्तों इस पुस्तक का आप सब भी अनुसरण कीजिए, इसको अपने सफलता की कुंजी में ऐड कीजिए, अपने आसपास के नियरेस्ट स्टेशनरी में इसको प्राप्त कर सकते हैं, अन्यथा आगे बढ़ते चलिए।
चलिए आपको सर ये सब क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर वन से लेकर के क्वेश्चन नंबर वन है ना, क्वेश्चन नंबर करते करते हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक देखे थे। तो आज हम एक बार उसको फास्टेस्ट तरीके से रिवीजन करते हैं ट्वेंटी तक का, केवल क्वेश्चन आंसर टिक मारेंगे ताकि आपका रिवीजन हो जाए फास्टेस्ट तरीके से, और फिर दोस्तों ट्वेंटी के बाद के क्वेश्चन को हम देखना चालू करेंगे। तो आइए इसको भी चालू कर देते हैं, क्यों छुड़वाएं एक बार आपको। vetan bhugtan adhiniyam 1936 में कुल कितनी धाराएं हैं? तो सही आंसर सर की कुल धाराएं हैं छब्बीस। आगे बढ़ते हैं बिना समय व्यर्थ किए एकदम फास्ट तरीके से। किस कमीशन की सिफारिश पर vetan bhugtan adhiniyam 1936 को लाया गया था? तो आंसर सर सीधा सीधा याद रखिएगा सर व्हिटली कमीशन। क्लियर हो गया सर, व्हिटली कमीशन। सर vetan bhugtan adhiniyam का वास्तविक अधिनियम अधिनियमित नाम क्या है? मतलब अधिनियम में रियल माने किस नाम से जाना जाता है? तो सर इसका अधिनियम में इसका नाम लिखा हुआ है vetan bhugtan adhiniyam नहीं, इसका नाम लिखा है सर आपका majduri sanday adhiniyam 1936। क्लियर हो गया। चलिए एकदम फास्ट तरीके से चलेंगे क्योंकि ये क्लास मैं आपको पढ़ा चुका हूं। जिनको भी बच्चों को शिकायत सर इतना फास्ट क्यों पढ़ा रहे हैं, थोड़ा समझा दीजिए, थोड़ा बुझा दीजिए। तो दोस्तों इससे पहले क्लास डल चुका है जिसमें एक चीज समझा के मैं पढ़ाया हूँ। चल आगे बढ़ते हैं फास्ट तरीके से ही। majduri sanday adhiniyam 1936 को कब अधिनियमित किया गया था? तो आंसर सर इसका 23 अप्रैल 1936। क्लियर हो गया बात? कब है सर इसका आंसर है 23 अप्रैल 1936। याद रहेगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, majduri sanday adhiniyam 1936 कब संपूर्ण भारत पर लागू हुआ था? अधिनियमित कब हुआ? 23 अप्रैल 1936। मगर पूरे भारत में लागू कब हो गया? तो सर इसको लागू हुआ सर आपका तेईस और पांच अट्ठाईस और अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ सैंतीस को, याद रखिएगा। 1936 में 23 अप्रैल 1936 को अधिनियमित हुआ था, तो ये एक डेट याद रख लीजिए अधिनियमित वाला, और ये डेट याद रख लीजिए पूरे भारत में लागू होने वाला, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक कि सर majduri sanday adhiniyam 1936 का विस्तार कहां तक है? सर ये कहां तक विस्तारित है? सभी राज्यों में, सभी केंद्र शासित प्रदेशों में, जम्मू कश्मीर में नहीं भैया, सीधा सीधा संपूर्ण भारत में विस्तारित है, अर्थात संपूर्ण भारत पर यह लागू है। majduri sanday adhiniyam 1936 के उद्देश्य में क्या सम्मिलित नहीं है? तो क्या सम्मिलित नहीं है? तो इससे अच्छा आप समझ लीजिए क्या क्या सम्मिलित है। तो सम्मिलित भैया वेतन को नियमित करना, हाँ ये सम्मिलित है। वेतन प्रदान की अवधि को नियमित करना, हाँ ये भी नहीं आपकी सम्मिलित है। कानून द्वारा निर्धारित कटौती के अलावा अन्य कटौती पर विराम लगाना, ये भी सम्मिलित है। भैया इसमें सम्मिलित बस ये नहीं है क्या कि वेतन में अनियमित वृद्धि करना। भाई किसी के वेतन में कोई ऐसा नियम बनाएगा क्या कि आप अपने एम्प्लॉय के वेतन में अनियमित वृद्धि करते जैसे वृद्धि करते जाइए, नहीं, इसलिए भैया ये गलत है। और अगर क्वेश्चन के अनुसार ये सही है कि उद्देश्य में क्या सम्मिलित नहीं है, तो हाँ भैया चौथा ही सम्मिलित नहीं था। मगर उद्देश्य में सम्मिलित क्या है तो उसका वेतन को नियमित करना, मतलब निश्चित कर दीजिए वेतन को, उसको निश्चित अवधि में देने का डिसाइड कीजिए, और जो भी इसमें कटौती करते हैं वेतन में उसको एक निश्चित कानून द्वारा बनाए हुए जो निर्धारित कैटेगरी है उसके हिसाब से कटौती करेंगे आप। क्लियर? चलिए majduri sanday adhiniyam 1936 में बदलाव करने का अधिकार किनके पास है? अब किनके पास बदलाव करने का अधिकार? तो कल समझा चुका हूं, इसके बारे में बहुत कुछ गहनता है। आंसर आपको बता रहा हूँ राज्य सरकार के पास है, पर इसका आंसर सर आपको बता तो दिया मैंने, राज्य सरकार। और आप याद रखिएगा कि आंसर भले ही राज्य सरकार है, मगर दोस्तों इसका थोड़ा डिस्क्राइब करके मैंने समझाया था आपको कि जहाँ राज्य सरकार का मतलब क्या होता है। ठीक, तो अधिनियम में कोई भी बदलाव कर सकती है राज्य सरकार, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। majduri sanday adhiniyam 1936 में बदलाव करने से कितने समय पूर्व सूचना देना आवश्यक है? तीन माह पूर्व सूचना देना आवश्यक है। कितना माह पूर्व? तीन माह पूर्व, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी फास्टर तरीके से क्यों पढ़ा रहे हो सर? भैया जिनको ये मन में कितना तेजी से क्यों पढ़ा रहे हैं सर? तो याद रखिए कल ये क्वेश्चन पढ़ा चुका हूँ, आज रिवीजन करवा रहा हूँ, है ना भाई। तो रिवीजन ऐसे ही होगा ना फास्टर तरीके से, ताकि आपका कीमती समय व्यर्थ ना हो। जिनको अच्छे सीखना है, समझना है हर एक क्वेश्चन का वैल्यू, क्योंकि इससे पहले जो वीडियो डाला हूँ ऑब्जेक्टिव का, उसमें हर एक क्वेश्चन कह क्या रही है समझाया हूँ, उसके ऑप्शंस क्या कह रहे हैं समझाया हूँ, ताकि किसी से भी क्वेश्चन बन के एग्जाम में तो बना सके। इसलिए जरूर वो वीडियो देख लीजिए। और मैं बताया था कि आप जब लाइक करेंगे, व्यूज उसमें अच्छे जाएंगे, कमेंट्स आपके अच्छे से आएंगे भैया, शेयर करेंगे, तभी भैया हम और वीडियोज लेकर के आएंगे, है ना। इसलिए समय याद रखिए। आगे बढ़ते हैं। चलिए, majduri sanday adhiniyam 1936 के अंतर्गत केंद्र स्तर की कंपनियों में बदलाव करने का अधिकार किनके पास है? अगर केंद्र स्तर की कोई कंपनी है तो उसमें बदलाव कौन कर सकता है बोल रहा है, तो आंसर सीधा सीधा है सर, केंद्र सरकार कर सकती है। केंद्र सरकार, केंद्र स्तर की कंपनी में केंद्र सरकार बदलाव करेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। majduri sanday adhiniyam 1936 की धारा दो के अंतर्गत किसकी परिभाषा सम्मिलित नहीं है? तो सम्मिलित किसकी परिभाषा नहीं है? नियोजित व्यक्ति की परिभाषा सम्मिलित है, नियोजक की परिभाषा सम्मिलित है, बागान की परिभाषा सम्मिलित है, खान की परिभाषा सम्मिलित है, अर्थात ये सब के सब सम्मिलित है, तो हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। इसका मतलब कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो इनमें से कोई नहीं, मतलब इनमें से कोई भी ऐसा नहीं है जो उसमें सम्मिलित ना हो, क्योंकि ये सब के सब सम्मिलित हैं। तो याद रखिएगा। चलिए, निम्नलिखित में से क्या मजदूरी के अंतर्गत सम्मिलित नहीं है? मतलब मजदूरी जो आप बोलते हैं मजदूरी दीजिए, तो उस मजदूरी में आप किस चीज को, किस चीज को आप मजदूरी मानते हैं? ठीक, चलिए, मजदूरी मतलब भुगतान, पेमेंट, सैलरी, आप किस किस चीज को सैलरी मानते हैं? बताइए, पेंशन और भविष्य निधि को, यात्रा भत्ता और रियायतों को, उपहार और ग्रेच्युटी को, ये उपरोक्त सभी को। तो आंसर भैया कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो आंसर होगा डी, उपरोक्त सभी, क्योंकि इनमें से कोई भी आपका मजदूरी या आपके सैलरी में नहीं सम्मिलित होता है इस अधिनियम के अनुसार। ये आपके एक्स्ट्रा चीजें हैं, एक्स्ट्रा फैसिलिटीज हैं, आपकी सैलरी में इंक्लूड नहीं होते हैं। नियोजक व्यक्ति से तात्पर्य है, मतलब नियोजक व्यक्ति से क्या समझते हैं आप, ये पूछना चाह रहा है अधिनियम में जो लिखा है नियोजक व्यक्ति, उससे आप क्या समझते हैं? तो नियोजक व्यक्ति का मतलब है कारखाने के प्रबंधक को कहते हैं क्या नियोजक, ठेकेदारी उप ठेकेदार को कहते हैं क्या, पर्यवेक्षक या नियंत्रक को कहते हैं क्या? तो आंसर भैया नहीं, उपरोक्त सभी, इन सभी को ही कहते हैं नियोजक व्यक्ति। अर्थात नियोजक व्यक्ति कौन होता है, आपको सरल तरीके से समझाऊं दोस्तों, वो हर वह व्यक्ति जो आपको नौकरी में रखा है, जो आपको भुगतान कर रहा है आपके काम के बदले में, वही आपका नियोजक है, ठीक। और जो आप काम कर रहे हैं, जो काम करने वाले हैं, लेबर एम्प्लॉय, वो होते हैं नियोजित, नियोजित व्यक्ति। तो काम करने वाले हैं नियोजित व्यक्ति, काम पे रखने वाले हैं नियोजक व्यक्ति। चलिए उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान की अवधि कितनी नियत की गई है? तो भैया वेतन भुगतान की अवधि नियत की गई है कि हर व्यक्ति को इस अधिनियम के तहत मासिक से, मासिक सैलरी मिलना चाहिए, हर एक माह के अंतराल में सैलरी मिलना चाहिए। तो आंसर हो जाएगा एक माह, आंसर वन एक माह। धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान अधिनियम की अवधि का आधार निम्नलिखित में से कौन है? तो बताइए, धारा चार के अंतर्गत वेतन भुगतान की अवधि का आधार क्या है? तो भाई आपको अभी बताया कि कभी भी वेतन भुगतान का जो आधार है, अवधि का आधार, वो है दोस्तों मासिक, अर्थात मासिक रूप से सैलरी दिया जाता है। इसलिए आप क्या देखते हैं कि बता तेरा मंथली सैलरी कितना है भाई? हाँ, क्योंकि मासिक आधार है सैलरी का। क्लियर? क्या देखिएगा, मासिक होता है, ना कि दैनिक, ना कि साप्ताहिक, ना कि वार्षिक। हालांकि अपने आसपास आप देखते हैं कि जो लेबर काम करते हैं सर उनको दैनिक पेमेंट किया जाता है, ठेकेदार लोग सर साप्ताहिक पेमेंट करते हैं, इस तरीके से, है ना। बड़े बड़े टेंडर में सर वार्षिक पेमेंट होता है। मगर नहीं दोस्तों, जब अधिनियम की बात की जाए, इस अधिनियम में मासिक सैलरी को रखा गया है पेमेंट का आधार, कि पेमेंट आपको किस अवधि में करना है उसका आधार मासिक है। इसका मतलब आपको मासिक हर माह माह वाइज आपको पेमेंट करना है। और ये बता दूं, इस अधिनियम के अंतर्गत दो हज़ार सत्रह के बाद से इस अधिनियम के अंतर्गत अब जो चौबीस हजार से अधिक सैलरी पाने वाले व्यक्ति हैं बस वही आते हैं। तो उससे कम की सैलरी पाने वाले व्यक्ति कोई भी हैं वो बोलेंगे नहीं सर मुझे तो साप्ताहिक मिलता है सर सैलरी, अभी भी कोई दिक्कत नहीं, अब चौबीस हजार से कम आपको सैलरी है तो आपको साप्ताहिक मिल रहा है। क्लियर? धारा पांच के अंतर्गत किसी कंपनी में यदि एक हजार से अधिक व्यक्ति हैं, धारा पांच इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा इस लाइन से, लिखित रख लीजिए धारा पांच से, मतलब बहुत ज्यादा चांसेस है इसके इसी अधिनियम के अधिनियम के धारा पांच से क्वेश्चन पूछे आपसे, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन क्या क्या है कि बताइए अगर किसी व्यक्ति को मालिक ने काम से निकाल दिया तो कितने दिन के अंदर भुगतान करेगा? तो आंसर दो दिन के अंतर्गत। ये सब पता होना चाहिए, प्रैक्टिकल चीजें हैं, प्रैक्टिकल समझ विकसित कीजिए। हाँ, वैसे ही है कि धारा पांच के अंतर्गत किसी कंपनी में यदि एक हजार से अधिक व्यक्ति कार्यरत हैं तो वेतन भुगतान में कितना विलंब किया जा सकता है? सर वेतन भुगतान में विलंब का मतलब वेतन भुगतान कितना करना है? आप एक अप्रैल को काम पे ज्वाइन किए, एक अप्रैल मेरा बर्थडे इसलिए एक अप्रैल बोलता हूँ, एक अप्रैल को आप काम ज्वाइन किए तो एक मई को आपको भुगतान होना चाहिए। और दोस्तों एक मई को भुगतान होना चाहिए क्योंकि आधार है मासिक, हर एक माह में आपको भुगतान करना है, एक मई फिर एक जून फिर एक जुलाई ऐसा। मगर एक मई को भुगतान ना करके ऐसी कंपनी जहाँ एक हजार से अधिक कर्मचारी काम कर रहे हैं उसको अगर थोड़ा दिक्कत हो रहा है पेमेंट में तो भी दोस्तों अधिकतम कितना विलंब करेगा वो, इस कंडीशन में है तो, तो दोस्तों विलंब कर सकता है दस दिन का। अगर एक हजार से अधिक व्यक्ति उसके यहाँ काम कर रहे हैं तो दस दिन का विलंब कर सकता है, और एक हजार से कम व्यक्ति अगर काम करते कम तो दोस्तों केवल केवल सात दिन ही आपका पेमेंट को विलंब कर सकता है, सात दिन लेट से आपको पेमेंट दे सकता था। क्लियर हो गया बात? देखिएगा थोड़ा आप लोगों के लिए अलग से सेटअप किया गया है भैया। चलिए बहुत मेहनत करके क्लास रिकॉर्ड होती है।
हाँ, जैसे आपको बता दें, बच्चे पूछते हैं सर आप पूरा पसीना पसीना हो जाते हैं सर पढ़ाते पढ़ाते, उस दिन आप जब लेबर का अधिनियम पढ़ा रहे थे, यही वाला अधिनियम, पूरा पसीने में पोंछ रहे थे, क्लास ले रहे थे, सर क्या अर्जुना में एसी नहीं है? दोस्तों यहाँ पे डक्ट एसी है, कहने का मतलब जो मॉल्स में आप देखते हैं पूरा बड़ा एसी पूरा जो मॉल को ठंडा करता है, बस यहाँ पे डक्ट एसी लगा हुआ है। तो सर फिर आपको इतना पसीना क्यों आता है? क्योंकि दोस्तों जब वो डक्ट ऑन होता है तो अनावश्यक साउंड भी आते हैं, और मैं नहीं चाहता कि आप तक कोई भी अनावश्यक साउंड डिलीवर हो, इसलिए पूरा बंद करके, सारे लाइट्स बंद करके, ताकि फोकस में आपको बोर्ड पे कुछ ना चमके, सारे उधर के डक्ट बंद करके, ताकि भैया मैं गर्मी में रहूँ, पसीना आते रहे, मगर आपको कोई अनावश्यक साउंड ना आए। सब आपके लिए दे-, देखा जा रहा है। आपको लाइटिंग अच्छे से मिले, नीचे से अलग से लाइट लगा दिया जाता था कि भाई आपको लाइटिंग अच्छे से मिले, वो लाइट की गर्मी में पढ़ाते हैं। आपको पता नहीं कि टीचर किन सारी स्थितियों को फेस करते हुए दोस्तों आपके लिए क्लास लेके आता है, और आपको एक लाइक नहीं दबता, मतलब जो फ्री में है वो लाइक बटन आपसे नहीं दबता। सोचिए, शेयर नहीं होता है फोकट में। आप खुद सोचिए कि आप किस मानसिकता से आप ग्रसित हैं। आप खुद सोचिएगा कि जब मानव मानव का भला नहीं कर सकता, मानव मानव का उत्साहवर्धन नहीं कर सकता, तो क्या मतलब मानव होने का। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, चलिए। <clears throat> दिल दुखता है यार, हम इंसान ही हैं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं फिलहाल। तो आप लोग वैल्यू समझा कीजिए, अगर पढ़ रहे हैं थोड़ा सा ज्ञानवर्धन हो रहा है, कुछ सीखने नया मिल रहा है, तो दोस्तों क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम क्योंकि हर टीचर जाके अपने वीडियोस को देखते हैं कितना लाइक हुआ, कितना व्यू हुआ, अगर कमेंट में बच्चे क्या क्या लिख रहे हैं, तो आप उनका मनोबल बढ़ाइए कि सर बेस्ट क्लास था जो भी है। समझ में आया बात? चलिए, मैं जानता हूँ आपने जो अच्छे बच्चे हैं वो करते हैं मैसेज, उनका दिल साफ है वो बच्चे हमेशा मैसेज करते हैं, मुझे उनका नाम भी याद है, बहुत सारे बच्चे इनमें से हैं। फिलहाल आगे बढ़ते हैं, आइए धारा पाँच के अंतर्गत बता दी, एक हज़ार से अगर अधिक व्यक्ति रहेंगे तो अधिकतम आपके वेतन भुगतान में दस दिन का विलंब किया जा सकता है, और एक हज़ार से कम रहेंगे तो सात दिन का। तो अधिक है तो दस दिन, इसलिए दस अधिक है, कम है तो सात दिन, सात कम है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। धारा पांच के अंतर्गत कंपनी द्वारा किसी व्यक्ति को नौकरी से निकालने पर उसे उसकी शेष मजदूरी का भुगतान कितने दिन के अंतर्गत करना होगा? तो और कोई कंपनी किसी व्यक्ति को नौकरी से निकाल रही है तो उसको नौकरी से निकाले तो उसको केवल दो दिन के अंदर अंदर उसके सारे भुगतान उसको करने होंगे। कितने दिन के अंदर? दो दिन के अंदर अंदर सारे भुगतान करने होंगे। धारा पांच के अंतर्गत माल ढुलाई से जुड़े व्यक्ति को, जो ऐसा व्यक्ति जो माल ढुलाई का काम करता है, जुड़े व्यक्ति के वेतन में अधिकतम कितना दिन विलंब हो सकता है? सबसे नया क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए, चैनल में नहीं मिलेगा ऑनलाइन आपको। उसका क्वेश्चन है सात दिन। तो याद रखिए दस एक हजार से कम एम्प्लॉय है तो भी सात दिन के अंदर भुगतान करना है। माल ढुलाई से जुड़ा कोई व्यक्ति है तो भी उसको सात दिन के अंदर आप अधिकतम विलंब कर सकते हैं वेतन भुगतान में। कर्मकार वेतन भुगतान को अधिकतम कितने दिन लंबित किया जा सकता है? और अगर ये एग्जैक्ट यही क्वेश्चन पूछ ले कि जो आप विलंब कर रहे थे सात दिन, दस दिन, नौकरी से निकाल तो दो दिन, दोस्तों अधिकतम कितना विलंब कर सकती है कोई कंपनी? अधिकतम विलंब कर सकती है दोस्तों केवल केवल एक माह।
उसके बाद आप जाके उस कंपनी में केस कर सकते हैं, सर देखिए मेरे को एक महीने हो गया, मेरे को इसने सैलरी नहीं दिया है। याद रखिएगा, इसलिए आंसर होगा इसका एक माह। अधिकतम कोई भी कंपनी आपके सैलरी देने में एक माह का विलंब कर सकती है। जैसे आप एक अप्रैल को काम चालू किए, एक मई को आपका डेट पूरा, तो अधिकतम उसको एक जून तक आपका सैलरी देना ही होगा। एक मई, एक मई से एक जून एक माह हो गया, तो उसको एक माह के अंदर अंदर आपको सैलरी देना ही होगा उसको, अन्यथा आप केस कर सकते हैं। लास्ट हम यहीं तक पढ़े थे क्वेश्चन नंबर बीस तक। इसके आगे जब हम नया सेशन चालू करेंगे तब तो हड़बड़ाना बंद, अब शांत दिमाग से नए क्वेश्चन को पढ़ेंगे, रिवीजन हो जाएगा, यहाँ तक खत्म। <clears throat> धारा छह के अंतर्गत वेतन भुगतान का माध्यम हो सकता है, तो बताइए क्या हो सकता है वेतन भुगतान का माध्यम? एक, सिक्के और नोट में के माध्यम से भुगतान कर दीजिए। दो, कर्मचारी लिखित प्रमाण दे तो उसके बाद चेक के माध्यम से भुगतान भुगतान कर दीजिए। तीन, केवल चेक या बैंक डिपॉजिट के द्वारा ही भुगतान कर सकते हैं। इसको आपको समझाया था मैं, लास्ट तक जरूर देखिएगा, इसके पीछे बहुत सारी थ्योरी है। जैसे शुरुआत में तो केवल सिक्के और नोट के माध्यम से आपको भुगतान करना था, उसके बाद अगर आपको चेक से भुगतान करना है तो कर्मचारी से लिखित रूप में आपको लेना हो जरूरी था। मगर दो हज़ार सत्रह के बाद अब कंपलसरी कर दिया गया कि अब केवल केवल या तो चेक से पेमेंट होगा या बैंक डिपॉजिट से पेमेंट होगा। ऐसा इसलिए किया गया था कि भैया कोई भी विवाद ना रहे। कल को एम्प्लॉय कैश कैश में ले लिया, कंपनी से पैसा बोला कि मेरे को सैलरी नहीं मिला है, तो फिर केस लड़ो, बेमतलब की केस फौजदारी चलेगी। यस, तो भैया अगर आप चेक के थ्रू पेमेंट मिलेगा उनको, बैंक डिपॉजिट होगा उनके खाते में, तो फिर कभी भी झूठा क्लेम कोई नहीं करेगा। इसलिए इस नियम को बदल के दो हज़ार सत्रह से कर दिया कि अब केवल चेक या बैंक की डिपॉजिट किया जाएगा। मगर एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है और अब फिलहाल आपको वर्तमान की बात नहीं पूछता है, तो ये ऑप्शन आपको लेना है। सिक्के और नोट के माध्यम से वेतन वेतन संभव है, कर्मचारी लिखित प्रमाण दे तो चेक के माध्यम से वेतन संभव है, बैंक डिपॉजिट के माध्यम से वेतन संभव है, ये सब चीजें। <clears throat> अब आज से दोस्तों स्टार्ट हो गया, यहाँ से हमारा आज का क्लास रियल मायने में यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। एक बार देखता हूँ मैं भी कितना समय आपका ले लिया रिवीजन कराने में, है ना भाई, सोलह मिनट हो गए हैं। चलिए भैया रिवीजन कराने में सोलह मिनट हो गए हैं, आइए तो चलिए क्वेश्चन पढ़ना चालू करते हैं। धारा सात के अंतर्गत सहकारी संस्था में कुल वेतन का कितना प्रतिशत कटौती किया जा सकता है? मतलब अगर आपके पेमेंट से कंपनी पैसा काटती है, जैसे इनकम टैक्स से पैसा काट रही है, कोई जीवन बीमा निगम आप लिए तो काट रही है, या कोई लोन लिया तो उसका ब्याज काट रहा है, तो ऐसे कटने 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 में अधिकतम आप अपने सैलरी से कितना पैसा कटवा सकते हैं? आप अपने सैलरी से अधिकतम कितना पैसा कटवा सकते हैं? तो अगर आप किसी सहकारी संस्था से जुड़े हुए हैं तो आप अपने वेतन से अधिकतम पचहत्तर प्रतिशत तक का पैसा कटवा सकते हैं। कितना? पचहत्तर प्रतिशत पैसा कटवा सकते हैं। जैसे अगर आपकी सैलरी है एक हजार तो साढ़े सात सौ कटवाइए, दस हजार तो पचहत्तर सौ कटवाइए, एक लाख तो भैया पचहत्तर हजार कटवा सकते हैं। मगर किस कंडीशन क्या देखिए, अगर आप सहकारी संस्था में काम करते हैं तभी अपने सैलरी का पचहत्तर प्रतिशत कटवा सकते हैं। इसके अलावा अन्य किसी भी अगर कंपनी में आप काम करते हैं तो धारा सात के अंतर्गत अन्य सभी संस्थाओं में कुल वेतन का कितना प्रतिशत कटौती किया जा सकता है? तो दोस्तों अगर सहकारी है तो पचहत्तर प्रतिशत अपने सैलरी का कटवा दीजिए, और अगर आप अन्य संस्था में हैं तो अधिकतम आप कटवा सकते हैं पचास परसेंट ही। कितना? पचास परसेंट ही सैलरी कटवा सकते हैं, याद रखिएगा।
पचास प्रतिशत ही सैलरी कटवा सकते हैं। तो सहकारी संस्था के केस में पचहत्तर प्रतिशत, अन्य सभी संस्था के केस में पचास प्रतिशत। मैंने आपका सैलरी दस हजार है तो पाँच हजार तक आप पैसा कटवा सकते हैं, जीवन बीमा में, आयकर में, इनकम टैक्स में, कोई और पॉलिसी लिए है, लोन लिए है, उसको ब्याज में सब चीज मिला करके। इससे ज्यादा अगर आप कहीं और लोन लेने जाएंगे तो बैंक क्या बोलती है कि नहीं भैया हम आपको लोन नहीं दे सकते क्योंकि आपका पहले ही मैक्सिमम लिमिट टच आप कर चुके हैं। अब इसका जो ब्याज बनेगा वो आपकी इस लिमिट को क्रॉस कर रहा है और इसकी इजाजत हमको सरकार ने नहीं दिया है, इसलिए कानून के बनाए नियमों के अनुसार ही कटौती हो सकती है। आप पढ़े थे पीछे, वो यही है। आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों फिर से। मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 की किस धारा में जुर्माने से संबंधित प्रावधान है? तो बताइए कौन सी वह धारा है जिसमें जुर्माने से संबंधित प्रावधान है? तो धारा 8 में है जुर्माने से संबंधित प्रावधान, सीधा सीधा धारा 8 में याद रखेंगे। किसमें? धारा 8 में। क्लियर? धारा 8 में दिया गया है जुर्माना, धारा 7 में दिया गया है कटौती, कटौती। क्लियर होगी बात है? चलिए, धारा 8 के अंतर्गत फाइन या जुर्माना मजदूरी के कितने प्रतिशत से अधिक नहीं होगा या नहीं होना चाहिए? मतलब अगर किसी व्यक्ति व्यक्ति के ऊपर आप फाइन लगा रहे हैं, मैंने मेरी कंपनी में कोई काम कर, मेरे को उसको फाइन लगाना है, जुर्माना लगाना है, तो किसी भी व्यक्ति के सैलरी के अधिकतम कितना प्रतिशत तक मैं उसके ऊपर फाइन या जुर्माना लगा सकता हूँ? तो दोस्तों आंसर है किसी भी व्यक्ति के आप सैलरी में से अधिकतम जो जुर्माना या फाइन लगा सकते हैं वो है केवल केवल, बताइए आप बताइए, तीन प्रतिशत, पांच प्रतिशत, सात प्रतिशत या दस प्रतिशत। आप कितना प्रतिशत किसी व्यक्ति का सैलरी के कुल उतने प्रतिशत बराबर आप जुर्माना लगा सकते हैं। जैसे मेरी कहने का मतलब है कि अगर आप सौ रुपये का आपकी सैलरी है तो तीन रुपये का उस पर जुर्माना लगा सकता हूँ, पाँच रुपये लगा सकता हूँ, सात रुपये लगा सकता हूँ कि दस रुपये तक का जुर्माना लगा सकता हूँ। इस अधिनियम में क्या बात बोला गया है? तो प्रतिशत में बात किया गया है कि भाई वो एग्जाम्पल था कि अगर कोई व्यक्ति के ऊपर जुर्माना लगा रहा है तो कोई भी व्यक्ति उसके सैलरी के कुल सैलरी का केवल केवल तीन प्रतिशत ही जुर्माना लगा सकता है। याद रख लीजिए इस बात को, कितना? तीन प्रतिशत ही, ठीक है, तीन प्रतिशत ही। चलिए आगे बढ़ते हैं। धारा आठ, धारा आठ के अंतर्गत जुर्माने संबंधित कौन सा कथन सही है? अब धारा आठ में पूरा जुर्माना जुर्माने वाला बात है, तो बताइए उस धारा आठ में जुर्माने से संबंधित कौन सा कथन सत्य है? तो बताइए, जुर्माना किस्तों में वसूल किया जा सकता है क्या? ऑप्शन एक, क्या जुर्माना जो लगा रहे हैं किसी व्यक्ति की सैलरी पर, तो क्या हम उसे जुर्माना किस्तों में वसूल सकते हैं? और जुर्माना ज्यादा है सर तो हाँ सर किस्तों में आप वसूल सकते हो। बताइए आप वसूल सकते हैं कि नहीं? क्या कथन सही है वो पहचानना है। पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के बच्चे पर जुर्माना नहीं लगाया जा सकता, क्या ये सही है? ठीक है। तीन, जुर्माना किस्तों में वसूल नहीं किया जा सकता। बताइए अब फंस गए, ये उपरोक्त सभी सही हैं, और उपरोक्त सभी सही तो होगा नहीं, क्योंकि यहाँ बोला जुर्माना किस्तों में वसूल किया जा सकता है, यहाँ बोला जुर्माना किस्तों में वसूल नहीं किया जा सकता। तो अगर ये सही होगा तो ये गलत होगा, ये गलत होगा, ये सही होगा, तो उपरोक्त सही तो नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन चौथा खत्म। अब इन तीन में बताइए क्या सही है? तो सर सही है कि जुर्माना जो है वो किस्तों में वसूल नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसलिए पहले ही आपको बोल दिया कि भैया किसी भी व्यक्ति के सैलरी से तीन परसेंट से ज्यादा आप जुर्माना लगाओगे नहीं, और तीन परसेंट बहुत कम अमाउंट है तो व्यक्ति आसानी से पेमेंट कर सकता है, और जब तीन परसेंट जैसा कम अमाउंट वो आसानी से पेमेंट कर सकता है तो उस पर जुर्माना किस्त, किस्त क्यों लगाना? वो तीन प्रतिशत के लिए भी आप उसको किस्तों में थोड़ी बांधोगे, कोई बड़ा अमाउंट होता, कोई बड़े बड़ा भैया नंबर होता जुर्माने का, तब उसको भी हम किस्तों में बांटते। तीन प्रतिशत जैसे अमाउंट है उसको किस्तों में नहीं बांटना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए सही है कि धारा आठ के अंतर्गत जुर्माने संबंधित कौन सा कथन सही है, तो वह है कि जुर्माना अगर किसी व्यक्ति पे आप लगा रहे हो तो उससे जुर्माना आपको एक मुश्त वसूल करना होगा, उस जुर्माने की वसूली आप किस्तों में वसूल नहीं कर सकते। आपको जुर्माना कभी भी एक मुश्त वसूलना होता है। जैसे आप ट्रैफिक पुलिस से पकड़ा गए, क्या बोलता है चलो तुमको जुर्माना देना पड़ेगा, फाइन दो, तो आपको काटता भाई पाँच सौ रुपये हो गया, पकड़ो स्लिप, चलो पाँच सौ रुपये दो। क्या दोस्तों बोलते हैं इस पाँच सौ रुपये का कल आके आज दो सौ दे दे, परसों आके दो सौ देना, फिर नौ सौ सौ रुपये देना, नहीं। अब याद कि भाई जुर्माना एक बार वसूलते हैं, वैसे याद कि एक मुश्त वसूली होगा, किस्तों में वसूली नहीं होगा। दूसरी बात सर, ये पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के बच्चे पर जुर्माना नहीं लगाया जा सकता, ये है गलत। क्यों गलत है? क्योंकि भैया पंद्रह वर्ष से अधिक बोल दिया है तो पंद्रह से अधिक उम्र में के बच्चों पर जुर्माना लग सकता है, पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के बच्चे पर जुर्माना लग सकता है। मगर यहाँ इसको डाले क्यों है? इसलिए क्योंकि पंद्रह वर्ष से कम अगर होता तो सही होता कि पंद्रह वर्ष से कम आयु के बच्चे पर जुर्माना नहीं लगाया जा सकता, वो बात होता सत्य। तो देखिए एक क्वेश्चन में आपको इतनी सारी चीजें सिखा दिया मैं, क्योंकि पंद्रह वर्ष से कम आयु का बच्चा हो गया तो भाई ऐसे ही आपका चाइल्ड लेबर हो गया वो, है ना, और चाइल्ड लेबर हो गया तो उस पर आप जुर्माना लगाओगे कैसे? क्योंकि आप जुर्माना लगाओगे तो आपको भी जुर्माने जो आप लगाए हो उसकी सूचना आपको सार्वजनिक पटल पर चिपकानी होगी कि मैंने इस व्यक्ति पर जुर्माना लगाया, इतना रुपये जुर्माना लगाया, इस कारण से जुर्माना लगाया। और वैसे में तो आप पकड़ा जाओगे कि आप अपने यहाँ पे बालक को काम करवा रहे हो, बाल श्रम करवा रहे हो, तो आपको कानूनी कार्रवाई होगी और आपकी कंपनी हो जाएगी बंद। इसलिए कोई भैया नहीं बता सकता पंद्रह वर्ष से कम आयु का बच्चा बाल श्रम के अंतर्गत आ जाता है, इसलिए भैया उसको कोई जुर्माना नहीं लगा सकता अगर रखा हुआ है तो भी। तो जुर्माना किस्तों में वसूल नहीं किया जा सकता, एक मुश्त लेना होता है। और साथ ही साथ आपको बता दूं, चलिए आगे आ जाएगा क्वेश्चन हो तो कितना बता दूं एक ही साथ, आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> कितने दिनों पश्चात जुर्माने को किस्तों में वसूल नहीं किया जा सकता? कहने का मतलब सर ये कहना ये चाह रहा सिंपल वे में कि सर कितने दिनों के बाद जुर्माने को किस्तों में वसूल नहीं कर सकते। सर कहने का मतलब ये है कि सर किस्तों में वसूल हो सकता है? नहीं भैया, कहने का मतलब है कि अगर किसी व्यक्ति पे जुर्माना लगता है तो आपको उस जुर्माने की कुल वसूली किस्तों में नहीं, भले आप उसको बोल दिए भाई किस्तों में नहीं बांटे हैं, बोल दिए कि भाई चल ठीक है तो आज इतना दे कल उतना देना उतना देना, किस्तों में नहीं बांटे हैं दोस्तों, और उसकी वसूली आपको अधिकतम जो जुर्माना उस व्यक्ति की वसूली के अधिकतम आपको साठ दिन के अंदर अंदर उस पर वसूली कर लेना चाहिए। कितने दिन के अंदर? साठ दिन के अंदर किसी व्यक्ति के ऊपर आपको जुर्माने का वसूल कर लेना चाहिए। तो जुर्माने की वसूली साठ दिन के अंदर कर लेना चाहिए। मगर इसी जुड़े एक और यहाँ साठ दिन याद रखिएगा, इससे जुड़े एक और क्वेश्चन आएगा उसको ध्यान से देखिएगा।
<clears throat> कि निम्न में से कौन सा सही है। फिर पढ़िए, जुर्माना देखिए एकदम एग्जाम में जैसे क्वेश्चन आते हैं उसी तरीके डिजाइन किया गया है, और यहाँ हर एक क्वेश्चन मेरे द्वारा डिजाइन किया गया है भैया, इसलिए याद रखिए क्वेश्चन उसी लेवल के हैं। जुर्माना वेतन के तीन प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकता, हाँ सर सत्य बात है, पीछे पढ़ाए थे। जुर्माना किस्तों में वसूल नहीं किया जा सकता, हाँ सर सत्य बात आपने पीछे पढ़ाया था। फिर पंद्रह वर्ष से कम आयु के कर्मकार पर जुर्माना नहीं लगाया जा सकता, हाँ सर पंद्रह वर्ष से कम आयु के बच्चे पर जुर्माना नहीं लगेगा, सही बोल रहे हैं। तो उपरोक्त तीनों ही सही है, इसका आंसर हो जाएगा चौथा, उपरोक्त सभी सही है। और जितने भी सही चीजें थी एक साथ आपको ला दिया हूं ताकि आपको एक साथ पता चल जाए सारे प्रावधान। चलिए, कितने माह से पुराने प्रकरणों पर जुर्माना नहीं लगाया जा सकता? दोस्तों आंसर कि कितने माह से पुराने ऐसे प्रकरण हैं इस पर जुर्माना नहीं लगा सकते, तो दोस्तों आंसर है तीन माह। कहने का मतलब कि आज मैं मार्च में खड़ा हूं, मैं आज मैं अप्रैल में खड़ा हूं, और दोस्तों कोई केस है जनवरी का, तो जनवरी बीत गया, फरवरी बीत गया, मार्च बीत गया, तीन माह बीत गया, तब जनवरी में मेरे से अगर कुछ गलती हुआ था तो उसके बाद आप मेरे ऊपर अप्रैल में तीन माह के बाद मेरे पे जुर्माना नहीं लगा सकते। हाँ आपका समय है तीन माह के अंदर अंदर मेरे पे जुर्माना लगाना तो लगा लीजिए, मगर तीन माह के बाद तीन माह से पुराने किसी चीज के लिए मेरे पे जुर्माना नहीं लगा सकते। यानी कि तीन माह, कितने माह से पुराने प्रकरणों पर जुर्माना नहीं लगाया जा सकता, तो तीन माह से पुराने प्रकरणों पर जुर्माना नहीं लगाया जा सकता। तो देखिए किस केस में नहीं लगाया जा सकता, तीन माह के पहले केस पे नहीं लगाया जा सकता, और जब लग गया है तो साठ दिन में वसूली करना है। समझ में आया बात? दोनों चीज समझिएगा। लग गया है अगर जुर्माना तो साठ दिन वसूली कर लीजिए, और ये कह रहा है कि तीन माह से पुराने प्रकरण पे आप जुर्माना लगाएंगे नहीं, इसलिए दोनों को अलग रखिएगा, ठीक है। कि तीन माह से पुराने किसी केस पे मेरे पे जुर्माना नहीं लगेगा, और अगर कभी उससे पहले कोई जुर्माना लगाया है तो जुर्माना साठ दिन के अंदर वसूली कर लेगा बिना किस्तों के। क्लियर? दोनों का अंतर स्पष्ट रखिएगा। <clears throat> आइए, जुर्माने की राशि के उपयोग के संबंध में निम्न में से क्या गलत है? अब जुर्माने से जो राशि प्राप्त होगा, मान लीजिए मैंने, आप मेरे एम्प्लॉय थे, मैंने आपको जुर्माना लगाया, अब आपको जुर्माना लगाने के बाद आपसे पैसा ले लिया मैंने, अब जो जुर्माने से मुझे पैसा मिला उस पैसे को मैं क्या करूंगा? मैं मालिक हूं तो मैं उस पैसे को लेकर के घूमने चल जाऊंगा, अपनी वाइफ के साथ हनीमून चल जाऊंगा, मेरी शादी नहीं हुई है मगर फिर बोल रहा हूँ, हाँ, या आपके साथ मूवी दिखाने जाऊंगा गर्लफ्रेंड को? नहीं, नो। जुर्माने से प्राप्त किसी भी राशि का उपयोग कोई भी प्रशासन या कोई भी कंपनी या कोई भी आपका जो संस्था है दोस्तों अपने पर्सनल यूज के लिए नहीं कर सकती। इस बात को गांठ बांध करके रख लीजिए, सुना है बात? पर्सनल यूज के लिए नहीं कर सकती। फिर कहाँ यूज करेगी, ये कहाँ यूज करेगी, यही तो ये यहाँ पता चलेगा कि भाई कहाँ यूज करना है, उसको कौन बताएगा कि कहाँ यूज करना है, सब यहाँ पता चल जाएगा। देखिए कि जुर्माने की राशि का उपयोग के संबंध में निम्न में से क्या गलत है बताइए। तो आइए देखते हैं। जुर्माने की राशि का नियोजक द्वारा पर्सनल उपयोग किया जा सकता है, गलत, यही गलत है भैया, उसका पर्सनल यूज आप नहीं कर सकते। दूसरा, जुर्माने की राशि का पर्सनल उपयोग नहीं किया जा सकता, सत्य बात। दूसरा, तीसरा, राशि के उपयोग का निर्धारण कि भाई राशि का उपयोग हम कहाँ करें, इस चीज का निर्धारण विहित प्राधिकारी द्वारा किया जाएगा।
अभी सर यहाँ विहित प्राधिकारी कहाँ से आ गया? सर विहित प्राधिकारी यहाँ पे ऐसे आ गया मेरे दोस्त कि भैया जब आप किसी भी जुर्माना लगाएंगे तो जुर्माना लगा रहे हैं तो आपको सरकारी जो संस्था है जो ये सब देखती है, जैसे आप श्रम इंस्पेक्टर बनने जा रहे हैं तो ऐसे जब कोई केसेस चलते हैं ऐसे जुर्माने वाले या फाइन वाले, तो दोस्तों आपको एक अपीलीय अधिकारी होता है जिसको फिर इस केस को देखने के लिए आपका विहित किया जाता है, शक्ति दी जाती है, अधिकार दिया जाता है कि आप इस केस को देखिए। तो आप जब जुर्माने से पैसा वसूल हो जाएगा तो वही अधिकारी जिसको भैया वहां पे क्या किया गया था, अलॉट किया गया था आपके पूरे केस को देखने के लिए, वही आपको बताएगा कि इस पैसे को आप कहाँ यूज कर सकते हैं। और जनरली ऐसे पैसों का जो इकट्ठा हुआ इसका उपयोग दोस्तों भलाई के लिए किया, उस संस्था के उपयोग के लिए किया जाता है, संस्था से जुड़े कार्यों के लिए किया जाता है कि भाई वहाँ एक प्याऊ लगवा दिए, वहाँ कुछ और डेवलप करवा दिए, इस तरह से कुछ भी चीज़ होगा और पर्सनल यूज के लिए नहीं हो सकता। तो बताता कौन है? विहित अधिकारी बताएगा कि कहाँ उपयोग करना है। चलिए, majduri sanday adhiniyam 1936 के किस धारा में कर्तव्य से अनुपस्थिति की स्थिति में वेतन में कटौती का प्रावधान है? क्या majduri sanday adhiniyam 1936 के किस धारा में, इस अधिनियम की किस धारा में कर्तव्य से अगर आप अनुपस्थित हैं तो आपके वेतन में कटौती हो सकती है। कर्तव्य से अनुपस्थित हैं तो वेतन में कटौती होगी। कहने का मतलब भैया आप अपने कर्तव्य, आपका काम था यहाँ के यहाँ ड्यूटी करना, और अपने ड्यूटी से एब्सेंट है तो एब्सेंट है तो पैसा तो कटेगा ना। तो बताइए ये बात किस धारा में कही गई है? तो आंसर दोस्तों ये बात कही गई है आपके धारा 9 में, ऑटोमेटिक लगा हुआ देखिए धारा 9 में। ठीक, धारा 9 के अंतर्गत अगर आप अपने कर्तव्य से अनुपस्थित हैं दोस्तों तो आपके ऊपर आपके सैलरी से पैसा काट लिया जाएगा। मगर अब इससे जुड़ा आगे पढ़िए क्वेश्चन जो आपको बहुत ज्यादा काम आने वाला है, ये आपके फिर नॉलेज को बढ़ाएगा। देखिए हर उस की पॉइंट को बस मैं लेके आया हूँ क्वेश्चन बना करके, जो दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, एग्जामिनर पूछेगा आपसे। धारा 9 के तहत कितने किन कारणों से वेतन में कटौती की जा सकती है? तो धारा 9 के तहत ही किन कारणों से वेतन में कटौती होगी? तो आप भैया बोल रहे कार्य, अगर आप काम पे एब्सेंट हो, काम नहीं कर रहे हो किसी भी तरीके से, दोस्तों आपको एब्सेंट पे पैसा कटेगा। यही था धारा 9। अब देखिए क्या बोल रहा है भैया ऑप्शन एक कि कार्य दिवस पर बिना सूचित किए अनुपस्थित होंगे तो आपकी सैलरी कटेगी। जाहिर सी बात है, आपका वर्किंग डे था, आपको ड्यूटी भी जानते हो, उस दिन आपको सूचना नहीं दिए, कोई छुट्टी नहीं लिए, भैया आप एब्सेंट कर दिए तो आपको पैसा कटेगा। जैसे आज ही हमारे ऑफिस में या हमारे एडिटर साहब का पैसा कटेगा क्योंकि सूचना नहीं दिए थे और गायब है, नहीं आएंगे शाम को, तो उनका सैलरी कटेगा। कार्यस्थल पर उपस्थित होकर भी कार्य न करने पर, अर्थात सर आप कोई सूचना नहीं दी, आप गायब हैं तो पैसा तो कट गया, मगर आप सर कार्यस्थल पे आ गए हैं और फिर भी अपना काम नहीं कर रहे हैं तो भी तो पैसा कटेगा, क्योंकि आपको काम करने के लिए पैसा दिया जाता है ना, उस बिल्डिंग में आके बैठने के लिए नहीं। इसलिए कार्यस्थल पर उपस्थित होकर भी अगर आप कार्य नहीं करते हैं तो भैया आपका सैलरी कटेगा। मतलब आप किसी भी तरीके से काम नहीं करेंगे तो पैसा कटेगा, काम नहीं करने पे ध्यान रखिए कीवर्ड। फिर उपस्थित होकर भी हड़ताल या अन्य कारणों से कार्य न करें तो भी आपकी सैलरी कटेगी, अर्थात उपरोक्त तीनों ही कारण सही हैं, तीनों ही कारणों से आपकी सैलरी कटेगी।
अब एक और बहुत जरूरी क्वेश्चन कि धारा 9 के तहत ही कितने दिनों से अधिक अनुपस्थित होने पर आप एब्सेंट होकर के छुट्टी मार रहे हैं और आप कितने दिन से अधिक अनुपस्थित होने पर भी केवल उतने दिन की ही वेतन में कटौती होती है। कहने का मतलब जब 10 या 10 से अधिक लोग हड़ताल पर बैठ जाएं तो सब मिलकर के भैया एक दिन एब्सेंट किए उनके एक दिन की सैलरी खत्म, दो दिन एब्सेंट किए दो दिन की सैलरी खत्म, तीन दिन एब्सेंट किए तीन दिन की सैलरी खत्म, ऐसी 4 दिन का, 5 दिन का, 6 दिन का, 7 दिन का, 8 दिन तक का अगर एब्सेंट किए तो 8 दिन का सैलरी खत्म। मगर वो 9वें दिन गैप किए तो दोस्तों 9वें दिन का सैलरी नहीं कटेगा, 10वें दिन गैप किए तो भी नहीं कटेगा, 11 दिन, 12 दिन, 15 दिन पूरे एक महीना गैप किए तो भी सैलरी नहीं कटेगा। क्यों? क्योंकि भैया इसमें बोल दिया गया है कि अधिकतम आप 8 दिन तक अधिकतम आप सैलरी काट सकते हैं। उसके बाद अगर आपको उनको लग रहा है कि भैया वो इस तरीके से नाटक चल रहा है, सर वो एक महीना छुट्टी मारा उसको सिर्फ आठ दिन के पैसे क्यों काटेंगे हम, तो भैया आप उसको नौकरी से निकाल सकते हैं कि भैया क्योंकि एब्सेंट है। अगर वो मान लीजिए जेन्युइन कारण से हड़ताल पे बैठा हुआ है, 10 से 10 से अधिक लोगों से मिल करके बैठा हुआ है, तो आप उसको रिजॉल्व कीजिए ना भाई। तो समय है कि अधिकतम कोई व्यक्ति कितना भी गिफ्ट करे तो 8 दिन की सैलरी आप काट सकते हैं। सुनना है बात? हाँ, मगर वो ज्यादा ही गिफ्ट कर रहा है, कोई कारण नहीं है, बिना कारण के, तो नौकरी से निकाल दीजिए, ठीक, टर्मिनेट कर दीजिए। क्लियर हो गया? तो याद रखिए कि तो केवल उतने ही दिन की सैलरी कटेगी। कितने दिन की? अधिकतम 8 दिन की ही सैलरी कट सकती है, अधिकतम 8 दिन तक की उसकी सैलरी कट सकती है। फिर बिना सूचना के 10 या 10 से अधिक लोगों द्वारा 15 दिनों तक कार्य में अनुपस्थित, देखिए उसलिए एग्जाम्पल समझाया, 15 दिनों तक कार्य से अनुपस्थित रहने पर उनके वेतन में अधिकतम कटौती कितने दिनों की की जा सकती है? तो आंसर दोस्तों अधिकतम 8 दिन की कटौती करेंगे, भले वो 15 दिन एब्सेंट रहे मगर कटौती 8 दिन की ही होगी। क्लियर? चलिए, कर्तव्य से अनुपस्थित होने पर वेतन कटौती का प्रारूप होना चाहिए। मतलब अगर आप अपने कर्तव्य से अनुपस्थित हैं तो आपका वेतन किस रूप प्रारूप में कटे? भाई आप अनुपस्थित हो इसलिए जितना आपका सैलरी है उसके अनुपात में काटे, उसके अनुपात में काटे, कुल वेतन के अनुपात में। जैसे कुल सैलरी है 30,000 और टोटल 30 दिन काम करना है तो एक दिन का 1,000 हो गया, तो क्या आपका एक दिन एब्सेंट की तो 1,000 काटूं, दो दिन एब्सेंट की 2,000 काटूं, तो उसी को अनुपात बोलते हैं। ठीक। दूसरा है कि कुल वेतन का एक तिहाई सैलरी कटेगा अगर आप एब्सेंट रहते हैं तो, या कुल वेतन का 2/3 सैलरी कटेगा, या अनुपात में तो सैलरी कटेगा कि 30,000 आपको 30 दिन का 30,000 दे रहा है तो एक दिन का 1,000 कटेगा, मगर साथ ही साथ कुछ आपको जुर्माना भी लगाया जाएगा। क्या सही आधार है सैलरी काटने का? दोस्तों सही आधार है सरकार के बताए नियमों के अनुसार, इस अधिनियम के अनुसार कि कर्तव्य से अनुपस्थित होने पर वेतन कटौती का प्रारूप होना चाहिए केवल और केवल अनुपातिक, अनुपातिक, अनुपातिक। क्लियर हो गया बात? अनुपातिक याद रखिएगा, है ना, केवल अनुपातिक रूप से सैलरी कटेगा। इसका मतलब कि अगर 30 दिन का 30,000 सैलरी है तो एक दिन के 1,000 हुआ, तो आप गैप करेंगे तो केवल 1,000 सरकार काट सकती है, कंपनी या प्रशासन कोई जुर्माना एक्स्ट्रा लगा के नहीं काटेगी, कोई एक तिहाई सैलरी नहीं काटेगी, कोई दो तिहाई सैलरी नहीं काटेगी, वो केवल आपके अनुपात में सैलरी काटते जाएगी और वो भी कितने दिन अधिकतम, अधिकतम 8 दिन तक ही काट पाएगी। ठीक है, उसका उसको लगेगा कि भाई आप मस्ती कर रहे हैं, मजे में ले मजे ले रहे हैं, तो आपको नौकरी से निकाल देगी।
धारा 10 के अंतर्गत नुकसान या हानि की स्थिति में वेतन में कटौती के संबंध में गलत उत्तर का चयन करें। कहने का मतलब धारा 10 के अंतर्गत नुकसान या हानि की स्थिति में, मतलब धारा 10 में कहा गया है कि अगर आप किसी संस्था की किसी चीज को नुकसान पहुंचाते हैं, हानि पहुंचाते हैं, तो जाहिर सी बात है वो संस्था, वो प्रशासन, गवर्नमेंट, कोई भी सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर है दोस्तों, वो आपके उस नुकसान की वजह से आपके सैलरी से पैसा काटेगा। जैसे मान लीजिए मैं पढ़ा रहा हूँ और मैं मस्त मजे में ऐसे मारा और ये बोर्ड टूट गया, तो जाहिर सी बात है भाई कंपनी मेरे सैलरी से इस बोर्ड का पैसा काटेगी, भले मेरी सैलरी उतनी नहीं है तो क्या हुआ, मैं काटेगी इसका पैसा, क्योंकि मैंने नुकसान पहुंचाया ना इस इनके संसाधन को। यस, याद रखिए, तो वही बात बोलता है धारा 10 में हानि से हुई कटौती की बात करते हैं, नुकसान या हानि से हुई कटौती की बात करते हैं, उसी को देखते हैं। तो वेतन में कटौती के संबंध में क्या गलत उत्तर का चयन करें, कौन सा गलत उसका चयन कीजिए। हानि की रकम से अधिक कटौती नहीं की जा सकती, जितना आपने हानि पहुंचाया है उससे अधिक पैसा नहीं काट सकते, ये बोल रहे हैं। इसका दूसरा हिस्सा समझिए कि आपने 1 लाख के सामान को नुकसान पहुंचाया है, तो क्या दोस्तों आपसे 1 लाख की जगह एक लाख बीस हजार रुपये काटेगा, बीस हजार जुर्माना बोल करके कि आपने नुकसान पहुंचाया, मेरा काम डिस्टर्ब हो रहा है। तो आंसर है यही, ये बोलना चाह रहा है कि हानि की रकम से अधिक कटौती नहीं की जा सकती। आपका 1 लाख का नुकसान हुआ तो 1 लाख की जगह आप एक लाख बीस हजार नहीं काट सकते, ये कहना चाह रहे हैं। तो भाई भाई ये तो सत्य बोल रहे हैं कि भैया आप नुकसान जब पहुंचाए हैं 1 लाख के चीज को, तो आपसे एक लाख बीस हजार कैसे काट सकता है, तो ये सत्य है। कटौती की सूचना देना अनिवार्य है। भाई जिस, अगर आप मेरे सैलरी से काट रहे हैं पैसा, मैंने भले इसको तोड़ा, आप मेरे सैलरी से काट रहे हैं, पहले मुझे इसकी सूचना दीजिए कि हाँ प्रतीक सर आपके वजह से बोर्ड टूटा है तो हम आपके सैलरी से पेमेंट काटेंगे। तो ठीक है, सूचना देना जरूरी है, जाहिर सी बात है कि उनका मेरा तो अधिकार है ना सूचना प्राप्त करने का। फिर कर्मचारी को पक्ष रखने का भी मौका देना अनिवार्य है, अर्थात मुझे सूचना आपने दिया, उस साथ मुझे पक्ष रखने का तो मौका दीजिए कि बोर्ड टूटा कैसे, तब मैं पक्ष रख के बताऊंगा मैं नाच नहीं रहा था, मैं बच्चों को पढ़ा रहा था और पढ़ाते साथ में ऐसे हाथ मारा तो दोस्तों ऑटोमेटिक ये पिन पड़ा और ये क्रैक हो गया, मैंने जानबूझ के नहीं कहा, ये एक्सीडेंटल हो गया। यस, तो मुझे अपने पक्ष रखने का मौका मिलना चाहिए, तो ये भी सच बात है। फिर कटौती से संबंधित रजिस्टर मेंटेन करना अनिवार्य है। कहने का मतलब कि भैया किस आदमी, कौन आदमी था, कितना उसका सैलरी था, कितना उस किस चीज़ को नुकसान पहुंचाया, कितना आपने जुर्माना लगाया, जुर्माना कैसे वसूल कर रहे हैं, हर एक चीज़ से जुड़ा रजिस्टर आप मेंटेन करके रखिए, ठीक है। तो हाँ भैया, कटौती से संबंधित रजिस्टर मेंटेन करना अनिवार्य है, ताकि जब भी कभी जांच अधिकारी आए, आप ही श्रम निरीक्षक बन जाए, Labour Inspector पहुंच के पूछ लें, तो भैया वो शो कर सके कंपनी कि हमने इन कारणों से काटा था, इस आदमी का काटा था, सब डिटेल्स। तो ये भी सत्य है कि रजिस्टर मेंटेन रखना चाहिए। फिर अगला, हानि की रकम से अधिक कटौती नहीं की जा सकती। तो हानि की रकम से अधिक कटौती नहीं की जा सकती, हानि की रकम से अधिक कटौती नहीं की जा सकती। हमारे <laughs> कंटेंट क्रिएटर ने दोनों नहीं लगा दी यहाँ है दोस्तों कि हानि की रकम से अधिक कटौती की जा सकती है, ऐसा था, और यही होता गलत, क्योंकि भैया हानि की रकम से अधिक कटौती आप नहीं कर सकते, है ना। तो उन्होंने गलती नहीं नहीं लगाना था यहाँ पे।
अब ये क्वेश्चन पढ़िए कि हानि की रकम से अधिक कटौती की जा सकती है, तो नहीं भैया, आप किसी भी हाल में हानि की जो रकम उससे ज्यादा पैसा नहीं काट सकते। अगर मैं एक लाख का सामान तोड़ा हूं तो आप एक लाख ही में उसमें सैलरी काटेंगे, एक लाख की जगह पे डेढ़ लाख नहीं काट सकते। क्लियर? तो भाई यही था इसका आंसर कि गलत उत्तर का चयन कीजिए, गलत यही था। क्लियर हो गया बात? तो यह होता आंसर इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब सेशन समाप्त होने वाला है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन की ओर हम बढ़ चुके हैं। अधिदाय पेमेंट, अधिदाय सब समझ लीजिए, अधिदाय का मतलब होता है भैया एडवांस, इसलिए आप ध्यान रखिएगा, जब अधिदाय सुनेंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे एग्जाम में। अधिदाय शब्द का मतलब है कि एडवांस पैसा, अधिदाय, अधि पहले ही दे रहा है, पहले ही पैसा दे रहा है, है ना, पहले ही पैसा देना, एक्स्ट्रा पैसा देना, अधिक पैसा दे देना, तो ये अधिदाय, अधिक से अधिक पैसा देना। अधिक पैसा कैसे देंगे? या तो हम उसको लोन दे दिए तो उसको ऐसा एक्स्ट्रा पैसा मिल गया, या हम उसको उधारी दे दिए तो पैसा मिल गया। तो अधिदाय का मतलब ध्यान रखिएगा। अधिदाय पेमेंट की वसूली से संबंधित निम्न में से कौन से कथन सत्य है? मतलब एडवांस अगर पेमेंट है, आपने किसी को एडवांस पेमेंट दे दिया है, मान लीजिए भाई इसका सैलरी पूरा था एक महीना पहले, अब दो केसेस हैं, कैसे एडवांस? तो भैया आज आप काम कल से आप काम चालू करने वाले हैं और आप क्या बोले, मालिक मैं बाहर से आया हूँ, मैं कल से आपके यहाँ काम पे आऊँगा, मगर मेरे को आज आप थोड़ा सा पैसा दे दो, मेरे को आप दस हज़ार सैलरी में रख रहे हो, एक हज़ार रुपये दे दो जिसमें चावल वावल खा सको। तो आपने एक हज़ार रुपये एडवांस लिया, कैसे? कार्य प्रारंभ होने से पहले। तो वही बोल रहे हैं एक केस है कि कार्य प्रारंभ होने से पहले ही आप ऐसा केस के पास एक कुछ पैसे एडवांस ले लिए। दूसरा, आप काम करना चालू किए, चालू किए, चालू किए, और दोस्तों एक दस दिन बाद आप बोले मालिक मालिक मेरे दस हज़ार सैलरी है ना, आप मेरे को एक हज़ार रुपये दे दो, मेरे बच्चे का फीस जमा करना है, फिर आप मेरे पेमेंट से काट लेना। दो केसेस हैं, एडवांस कब देते हैं, या तो काम करने से पहले आप एडवांस ले सकते हैं और काम करने के बाद भी एडवांस लेते हैं लोग। ठीक है, तो ये बात अब पढ़ते हैं कि एडवांस पेमेंट की अधिदाय को एडवांस पेमेंट समझिए, तो एडवांस पेमेंट की वसूली से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो आइए देखते हैं कि कार्य प्रारंभ से पूर्व दिए गए एडवांस की कटौती पहले माह के पेमेंट से करना अनिवार्य है। जाहिर सी बात है भैया, अगर आप काम करने से पहले आप पैसा ले लिए हो तो जाहिर सी बात है आप जो पैसा मुझसे लिए हो काम चालू करने से पहले, तो जब आपका काम पूरा होगा एक महीना, जब आपको सैलरी देना है तो सैलरी से मैं वो पैसा काट लूंगा एडवांस जो जितना दिया था। यस, हाँ भाई ये तो कथन सत्य है। ठीक, तो कौन सा कथन सत्य है? कथन सत्य है कि पहले माह के पेमेंट से आपको कर कटौती जरूरी है। ठीक है, कथन सत्य हो जाएगा। ठीक, कार्य प्रारंभ से पूर्व दिए गए एडवांस की कटौती राज्य सरकार द्वारा निर्मित नियमानुसार होगी। ये बोल रहा है कि कार्य प्रारंभ होने से पहले अगर आप कोई भी पैसा ले रहे हो, है ना, क्या कार्य प्रारंभ से पहले आप कोई पैसा ले रहे हो, एडवांस ले रहे हो, तो राज्य सरकार द्वारा निर्मित जो नियमानुसार है उसके अनुसार वही आपको पेमेंट से कटौती करनी होगी। तो बताइए क्या सही है? ऑप्शन तीन केवल एक सही है, या ऑप्शन चार एक और दो दोनों सही है बोल रहा है। बताइए क्या सही है? कि कार्य प्रारंभ से पूर्व दिए गए एडवांस की कटौती राज्य सरकार के जो नियम बने रहेंगे उसके बनाए नियमों के अनुसार पेमेंट से कटौती होगी। दोस्तों सही आंसर है इसमें केवल केवल एक सही है कि कार्य प्रारंभ से पूर्व अगर आप काम करने से पहले किसी को एडवांस देते हैं तो उस एडवांस दिए गए पैसे सैलरी की कटौती हमेशा फर्स्ट मंथ के सैलरी से ही काट लेना है। तो इस बात सत्य है।
तो दूसरा गलत क्यों हो गया सर? आइए उसको समझिए, उसका सही आंसर आपको यहीं पता चलेगा कि कार्य प्रारंभ होने से पूर्व नहीं है। अब यहाँ कार्य प्रारंभ होने से पूर्व तो भैया सैलरी काट सकता है आपके पहले माह से, मगर इसकी जगह होता कि कार्य प्रारंभ होने के बाद, तब होता ये नियम नीचे वाला कि कार्य प्रारंभ होने के बाद दिए गए एडवांस की कटौती राज्य सरकार द्वारा निर्मित नियम अनुसार होगी। तो आपको काम चालू करने से पहले आपको एडवांस दिया है तो आपके पहले महीने से सैलरी से काट लेगा, और आप काम चालू कर लिए बीच में आप पैसा मांग रहे हैं एडवांस पैसा, तो उसके बाद आपके सैलरी से पैसा कैसे काटे, उसके लिए राज्य सरकार जो नियम बनाई होगी उसके अनुसार ही आपका पैसा काटेगा। अब आप समझ गए होंगे भली बात ही। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं हम सब। बोला ना फंसाते कैसे एग्जाम में आप देखिए, इसलिए मैं उसे डिजाइन भी किया हूँ आपके लिए। अच्छा सैंतीस में थे ना। अधिदाय माने कि एडवांस पेमेंट की वसूली से संबंधित निम्न में से कौन से कथन सत्य है? बताइए। कार्य प्रारंभ से पूर्व दिए गए एडवांस की कटौती पहले माह की पेमेंट से होगा, और हमेशा ये पहले माह की पेमेंट से ही होगा, नहीं पहला भी इसमें इंपॉर्टेंट है, या दूसरा तीसरा ऐसा दे देगा तो याद रखिए नहीं, हमेशा पहले माह के पेमेंट से ही कटौती करना अनिवार्य है, पहले माह में खेलेगा एग्जाम में, हमेशा फर्स्ट मंथ की सैलरी से ही पैसा कटेगा एडवांस का, ठीक है। तो कार्य प्रारंभ होने से पूर्व का बात है, और कार्य प्रारंभ होने से पूर्व दिए गए एडवांस की कटौती राज्य सरकार द्वारा निर्मित नियम अनुसार होगी। तो दोस्तों उसी को डबल कॉपी कर दी, ऐसा रियल में यहाँ पे ऐसा नहीं था, यहाँ इसको चेंज करना था कि कार्य प्रारंभ होने के कार्य प्रारंभ होने के बाद बाद तो कार्य प्रारंभ होने से पूर्व बोले तो भैया फर्स्ट पेमेंट फर्स्ट माह के सैलरी से पेमेंट से पैसा काट लीजिए, और अगर कार्य प्रारंभ होने के बाद का बात हो तो हाँ आपको अगर कटौती करना है सैलरी से तो दोस्तों उसके लिए आपको राज्य सरकार का जो नियम है उसके अनुसार होगा, राज्य सरकार के द्वारा निर्मित नियम अनुसार कटौती होगी। तो इसमें दोनों ही सही हो जाते हैं, एक और दो दोनों सही। क्लियर हो गया बात। चलिए दोस्तों, और आप सबको बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हाल ही में ARJUNA CLASSES से 18 बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, आपके सामने दिख रहे खुद शिखा झा जी, दीपक पटेल जी, यामिनी पोर्ते जी, ये सब दोस्तों सहायक वन संरक्षक के पोस्ट पर आपके शोभायमान हो रहे हैं, ARJUNA की इज्जत मान सम्मान को बढ़ा रहे हैं। जहां हर कोचिंग दोस्तों एक साल में अठारह अठारह सिलेक्शन नहीं देता, वहां एक एग्जाम में इतने सिलेक्शन होता, आप समझ सकते हैं किस तरीके से यहाँ पढ़ाई का लेवल चल रहा होगा, किस तरीके से बच्चों को गाइडेंस मिलता होगा। साथ साथ उनके साथ साथ दोस्तों क्षेत्रपाल के पद पर किशन गभेल जी, अनुकूल पांडे जी, अक्षय पलक ऋषि जी, राहुल उपाध्याय जी, पार्थ शर्मा जी, विश्वनाथ जी, विवेक जायसवाल जी और दिनेश साहू, दिनेश कुमार साहू जी, त्रिवेंद्र कुमार राठौर जी, लक्ष्मीकांत बंजारा, पूजा यादव जी, दीक्षा पांडे जी, भूपेंद्र जामदे जी, रितु साहू जी, सैमुअल पन्ना जी, ये सब के सब शोभायमान हो रहे हैं। दोस्तों आप भी इनमें से अगले हो सकते हैं, अगला फोटो आपका हो सकता है, ध्यान रखिएगा। तो आपको बनना है अधिकारी, विद्यार्थी से अधिकारी बनने का सफर की ओर बढ़िए, ठीक है। और यह बात का ध्यान रखिए दोस्तों, कई बार अक्सर ज्यादातर ही जो यहाँ एग्जाम निकाले हुए हैं वही आपको खुद आकर के बीच बीच में हम ऐसा सेशन रखते हैं अपने बच्चों के लिए कि वो खुद आए और बच्चों को गाइड करें।
भाई जो खुद उस चीज़ को अटेम्प्ट किए हैं, निकाले हैं, क्रैक किए हैं, इतने भारी कॉम्पिटिशन, आप खुद कितना बड़ा कॉम्पिटिशन छत्तीसगढ़ में, उसमें अगर कोई सिलेक्ट होकर आया तो ज़्यादा से कुछ तो प्रतिभा होगा, कुछ तो एक्सपीरियंस नॉलेज होगा, तो उसका सीधा आपको लाभ मिल सके, इसलिए सीधा हम इनके साथ आपको आमने सामने फेस टू फेस रखते हैं ताकि आप भाई अपने हर एक क्वेरी को इनसे भी पूछ सकें और उसके साथ साथ हमारे इंस्टीट्यूट के टॉप फैकल्टीज जो एक्सपीरियंस फैकल्टीज उनसे पूछ सकें और सबसे बड़े लेवल पे आप हमारे डायरेक्टर सर से भी डायरेक्ट पूछ सकते हैं, कोई भी करियर गाइडेंस चाहिए तो इस लेवल पे अर्जुना में काम होता है। चलिए दोस्तों चलते हैं, अपनी वाणी को विराम देता हूँ, आप सबसे अलविदा लेता हूँ, दुआ करता हूँ हमेशा हंसते रहें, खेलते रहें, खिलखिलाते रहें, निरोग रहें, स्वस्थ रहें, तंदुरुस्त रहें, यही तो मेरी दुआ है आप सबके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, छत्तीसगढ़, वंदे मातरम, धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।